Hello and welcome to digitalcad.com. मैं हूं Miraj Ansari, Autodesk certified CAD trainer. Welcome to the first lecture of SolidWorks 2020। और आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं solidworks 2020। और आपको तो जैसे पता ही है कि इसको grandfather of all the designing softwares कहा जाता है। आई होप ये सॉफ्टवेयर आप लोगों को आसान लगेगा और आने वाले दिनों में हम मिलके इसमें मास्टरी हासिल करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हो इस आइकन को अपने स्क्रीन पे कि जब भी आप solidworks 2020 को इंस्टॉल करेंगे इस तरह का आइकन आपके डेस्कटॉप में आ जाएगा। और सिंपली आपको क्या करना है, इस पे डबल क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे डबल क्लिक करते हैं इस तरह से ये हमारा SolidWorks प्रीमियम वर्जन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। इसको बनाया है डसॉल्ट सिस्टम ने। डसॉल्ट सिस्टम फ्रांस की एक कंपनी है जिसने कटिया, solidworks, इनोविया, थ्री डी विया, सिमुलिया, ये सारे बहुत ही अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर इन्होंने डेवलप किए हैं, ठीक है। सॉलिड वर्क में फ्लेक्सिबिलिटी वाइज देखा जाए तो कमाल के फीचर्स दिए गए हैं, चाहे वो सॉलिड मॉडलिंग टूल्स हो, चाहे वो assembly हो, ड्राफ्टिंग हो, सरफेसिंग हो, शीट मेटल हो, मोल्डिंग हो, मोशन हो, वेल्डमेट्स हो, ये सारे चीजें इतने आराम से आप कर सकते हो कि और भी किसी भी सॉफ्टवेयर में इस तरह का काम या फीचर्स मुझे अभी तक तो नहीं मिला है। सॉलिड एज भी एक शानदार सा सॉफ्टवेयर है जो कि मिलता जुलता है इससे, लेकिन पर्सनली मैं अगर किसी को रिकमेंड करता हूं तो वो सॉलिड वर्क ही होता है, ठीक है। थोड़ी ही देर में ये आपका solidworks 2020 वर्जन स्टार्ट हो चुका है और ये इस तरह का डायलॉग बॉक्स आपको पहली बार जब आप स्टार्ट करेंगे तो आपके सामने आने वाला है। आप इसको क्या कर सकते हैं, लॉगिन मत कीजिए, इसको आप सिंपली यहां से क्लोज कर सकते हो, ठीक है। जस्ट यहां से आपको क्लोज कर देना है। And this is the welcome screen of Dassault System SolidWorks 2020। Okay, आप लोगों को सॉफ्टवेयर में किसी तरह से दिक्कत आती है इंस्टॉलेशन के लिए तो मैं वीडियोस वगैरह डाल दूंगा बना के, उसकी मदद से आप अपने कंप्यूटर में solidworks 2020 इंस्टॉल कर पाएंगे। अपने वेबसाइट में मैंने अपना पर्सनल नंबर दिया हुआ है जिसकी मदद से आप मुझे मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हो, चाहे वो कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो। किसी भी तरह से प्रॉब्लम अपने पास नहीं रखना है, प्रॉब्लम हमें दीजिए, सॉल्यूशन आप लीजिए। I promise आप इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद कोई भी ऐसा सॉलिड मॉडल या सरफेस, चाहे वो बेसिक हो, एडवांस हो, किसी भी तरह से आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। और अगर परेशानी आती है तो डायरेक्ट आप हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है। उस परेशानी को हम मिलकर के सॉल्व करेंगे। आई बात समझ में?
चलते हैं इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं, इसके यूज़र इंटरफेस के बारे में समझ लेते हैं। कुछ चीज़ें और भी हैं जिसके बारे में one by one one by one आपको बताता चलूँगा, ठीक है। ये हमारा एप्लीकेशन मेन्यू होता है जहां पे आप देख रहे होंगे D S Dassault Systems SolidWorks लिखा हुआ है। ये हमारा मेन, इसको आप बोलते हो क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक है। और क्विक एक्सेस टूल बार में यहाँ पर देखिएगा तो एक ये फाइल वाइल भी दिया गया है, इसको आप मेन्यू बोल सकते हो। आप यहाँ से क्या कीजिए, इसको लॉक कर दीजिए। इससे होता यह है कि ये आपको रेगुलरली दिखाई देगा। अगर आप यहाँ से इसको अनजिप कर देते हो, यहाँ पे पिन नहीं करते, तो ये हमारा जब आप कर्सर लेकर जाओगे या पॉइंटर लेकर के जाओगे तभी ये आपका दिखाई देगा, नहीं तो नहीं दिखाई देगा, फिर ये गायब हो जाता है। मेरा ये कहना है कि आप इसको पिन करके रखिए ताकि हमें बार-बार उसको खोलना ना पड़े, ठीक है। यहाँ पे आप जाते हो, ये हमारा होम है या तो welcome to SolidWorks screen यहाँ पे दिया गया है, कंट्रोल प्लस एफ टू प्रेस करके आप इसको खोल सकते हो। यहाँ से भी आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर न्यू, ओपन और एग्जिट का Option मिलेगा। व्यू में जाते हो तो यहाँ पे टूल बार मिल जाते हैं। ये सारे चीज़ें हम वन बाय वन आपको बताएंगे, ठीक है। फुल स्क्रीन करते हो, टच मोड लेते हो, ये सारे चीज़ें हम लोग one by one one by one आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। टूल्स है यहाँ पे, हेल्प है यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा होम है, यहाँ पे भी आपको न्यू मिलेगा, यहाँ पर आपको ओपन मिल जाएगा, ठीक है। और ये हमारा सेव, प्रिंट, अंडू, रीडू और ये सारी चीज़ें हम लोगों को दिखाई देता है। ये देखिए ऑप्शंस है, Add ins है, सेव, रिस्टोर सेटिंग है, बटन साइज है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ इसका क्या मतलब होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ से आपको मैं न्यू फाइल ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने एक न्यू फाइल लिया है, यहाँ पर तीन बटन्स आपके दिखाई देंगे, यू कैन सी हियर. ये हमारा है पार्ट डिज़ाइन का, ये हमारा है assembly का और ये हमारा है ड्राफ्टिंग का। बेसिकली जो पार्ट मोड होता है वो सिर्फ और सिर्फ मॉडलिंग के लिए होता है, चाहे वो सॉलिड मॉडलिंग हो, सरफेस हो, शीट या फिर और भी किसी तरह का मॉडलिंग हो, आप यहाँ से कर सकते हो। Assembly के लिए आप कितने भी कंपोनेंट्स बनाइए उसको असेंबल करना ज़रूरी होता है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिलेंगी। फिर अगर प्रोडक्शन ड्राइंग बनाना है या मल्टीपल व्यूज़ क्रिएट करना है, प्रोडक्शन ड्राइंग बनाने के लिए आपको ड्राफ्टिंग या ड्राइंग का इस्तेमाल करना है। ज़रा सा आप एडवांस बटन पे क्लिक करके देखिए तो क्या मिलता है हमें। अगर मैंने यहाँ पे एडवांस पे क्लिक किया तो ये देख लीजिए इस तरह का टेम्पलेट मिल जाता है हमें। टेम्पलेट में तीन तरह का है, उसी तरह से मिलेगा, काम सबका सेम है, है ना। आप यहाँ से जाएंगे, देखिए इसको ऐसे भी कर सकते हो, इसको ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ से प्रीव्यू कर सकते हो। एम बी डी में जाते हो तो इस तरह के मिलते हैं part zero zero one, M M two, zero zero fifty M M, इस तरह से कुछ दिया गया है। इसके बारे में भी हम डिटेल्स में जानने वाले हैं। tutorials में जाओगे तो यहाँ पर भी वैसे ही मिलेगा पार्ट, assembly एंड ड्राइंग का, ठीक है। फिलहाल तो आप टेम्पलेट में आ जाइए और यहाँ से नॉइस पे क्लिक कर दीजिए। हमें ये इंटरफेस अच्छा लगता है, मैं ऑलवेज इसी का इस्तेमाल करता हूँ। पार्ट को क्लिक करके अगर डिजाइनिंग करना है, मॉडलिंग करना है तो पार्ट पे जाइए, assembly करना है तो आप इस पे जा सकते हो, ड्राफ्टिंग करना है तो आप इस पे जा सकते हो। फिलहाल हमें पार्ट में जाना है, आप यहाँ पे क्लिक करके और ओके कर दीजिए सिंपली, ठीक है। जब भी आप पहली बार solidworks को स्टार्ट कर रहे होंगे तो आपके सामने यूनिट का इंटरफेस आएगा, है ना। यूनिट का इंटरफेस आने के बाद आप क्या कर सकते हो, एमएम को सेलेक्ट कर सकते हो और आईएसओ को सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मैं उसी में ज़्यादा काम करता हूं। और ये रहा हमारा पार्ट मॉडलिंग का पहला डिस्प्ले। यहाँ के बारे में थोड़ा सा गौर से समझिए, सारे डिस्प्ले, सारे यूजर इंटरफेस के बारे में हमें आसानी से समझना पड़ेगा, क्योंकि यही वो मेन चीज़ है जिसकी मदद से हम अपने पार्ट्स को बनाएंगे, assembly करने वाले हैं। क्योंकि हम लोग पार्ट डिज़ाइन में हैं तो अभी हम पार्ट में ही, पार्ट के बारे में ही जानेंगे, ठीक है। ज़रा गौर से देखिएगा, एक एक करके मैं आपको समझाता हूँ। पहली बार हमारा ये Option में कम टूल्स थे, कम मेन्यूज थे, यहाँ पर थे बट दिख नहीं रहे थे। तो यहाँ पर आपको सिर्फ ये बटन दिख रहा था और ये न्यू वाला बटन दिख रहा था, ओपन नहीं दिख रहा था, सेव नहीं दिख रहा था, प्रिंट नहीं दिख रहा था, और ये सब तो दिख ही नहीं रहे थे, यानी सब डिस्प्ले नहीं हो रहा था, एक्टिव नहीं था। देखिए यहाँ पर बहुत सारे टूल्स आ चुके हैं हमारे, और इसको आप रिबन एरिया बोलते हो। आराम से सुनिएगा, आराम से समझिएगा। ये जो एरिया होता है हमारा रिबन एरिया होता है। आप इसमें किसी भी टूल बार को हटा सकते हो, कोई भी नया टूल बार ऐड कर सकते हो। ये जो स्पेस है ना, इसमें आता चला जाएगा आपका नए नए टूल बार अगर आप ऐड करोगे तो, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। ओके, इसको आप देख सकते हो, ये रहे हमारे आप वर्क बेंच, या फिर इसको आप यहाँ पे देखिएगा तो आपको मिलेगा जरा सा ये, अगर आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे टैब्स आपको मिलते हैं, इसको आप टैब्स बोलते हो। आई बात समझ में? बढ़ते हैं आगे। इसको हमारे पास बहुत सारे टैब्स हैं, ये फीचर टैब, स्केच टैब, यहाँ पे मार्कअप है, इवेल्युएशन का है, एमबीडी का है, और भी जो आप यूज़ करना चाहते हैं वो इंस्टॉलेशन के टाइम पे बहुत से ऑप्शंस आते हैं। आपको जो जो चाहिए आप इंस्टॉलेशन के टाइम पे ही सेलेक्ट कर सकते हैं, तो इसके हिसाब से आपके टैब्स ऐड होते जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे टैब्स में जाइएगा तो आपको स्केच इंक आ जाएगा, और भी ऐड करना है टैब्स में जाने के बाद सरफेस आ जाएगा। फिर देखिएगा मैं और भी ले लेता हूँ, यहाँ से आप शीट मेटल ले सकते हो। इसी तरह से आप जो जो चाहिए, वेल्डमेट लेना है वेल्डमेट ले लो, फिर मोल्डिंग में जाते हो मोल्ड ले सकते हो।
फिर यहाँ पर जाने के बाद अलग सा जाइए और, और हमारे लिए अभी फ़िलहाल रेंडर के लिए, और जो जो नहीं चाहिए वो आप हटा भी सकते हो। जैसे कि हमें स्केच इंक की अभी ज़रूरत नहीं है तो मैंने उसको हटा दिया। फिर आपको अभी इसकी ज़रूरत नहीं है एम बी डी की, आप इसको हटा दीजिए। फिर और कौन सा ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है तो आप इसको भी हटा दीजिए। जो जो रखना है रखिए, आप जो जो नहीं चाहते उसको आप हटा सकते हो। बस इतना ही रख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमारे बहुत सारे टैब्स आ चुके हैं। आई बात समझ में? ये हमारे लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये तो हमारा फीचर हो गया। अभी देखिए कि सिर्फ extruded boss बेस हमारा एक्टिव है और रिवॉल्व बॉस बेस एक्टिव है, बाकी के सारे टूल्स हमारे यहाँ पर एक्टिव नहीं है। और यहाँ पर कुछ रेफरेंस एलिमेंट्स ऑन है और कर्व का ऑन है और इंस्टेंट थ्री डी का ऑन है। बाकी के जो सारे टूल्स हैं वो कब ऑन होते हैं, जब हम कुछ स्केच बनाते हैं, ठीक है। तो एक स्टेप होता है, जब भी आप किसी एडवांस थ्री डी मॉडलिंग software में काम करते हैं तो सबसे पहला काम होता है स्केच बनाना, और उस स्केच को हम क्या करते हैं, थ्री डी में कन्वर्ट करते हैं। आई बात समझ में? इस तरह से आप स्केच में जाके देख सकते हो, यहाँ पर लाइन, यहाँ पर स्केच हो गया, स्केच चाहिए कि थ्री डी स्केच चाहिए, ये सारे चीज़ें के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर स्मार्ट डायमेंशन दिया है जिसकी मदद से हम लोग all types of dimensions apply कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे कुछ ड्राइंग टूल्स हैं, है ना, और यहाँ पे प्लेन वगैरह भी है, टेक्स्ट वगैरह भी है। फिर यहाँ पर जाइएगा तो ये हमारे कुछ मॉडिफिकेशन है ना, और यहाँ पर कुछ और भी टूल्स दिए गए हैं। फिर रैपिड स्केच है, फिर थ्री डी, ये सारे चीज़ें आपको मैं वन बाय वन आने वाले लेक्चर्स में बताने वाला हूँ। आई बात समझ में? रेंडरिंग का जो कमाल का है, यानी अगर आप सॉलिड वर्क में रेंडर करते हैं उसका अपीयरेंस बड़ा ही कमाल का होता है, ठीक है। चलते हैं आगे, इसके बारे में और भी बता देता हूं मैं। ये हमारा देख सकते हो, यहाँ पर ये जो पैनल है आपका, इसमें आपकी हिस्ट्री होती है टोटल। और यहाँ पर अगर आप जाइएगा तो इसका नाम आपका आएगा मैनेजर डिजाइन ट्री। यानी जब भी हम कोई काम करते हैं तो एक हिस्ट्री बनती चली जाती है। जैसे कि सपोज कर लिए मैंने एक्सट्रूड लिया और यहाँ से मैंने फ्रंट प्लेन लिया, और फ्रंट प्लेन में जाने के बाद मैंने सपोज एक सेंटर रेक्टेंगल लिया। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक और ये सेंटर वाला सेंटर पॉइंट स्ट्रेट स्लॉट ले लेता हूँ। आई बात समझ में? इधर से मैंने वन, वन सेकंड, ये सेंटर में नहीं आया, आप चाहें तो ज़रा जूम भी कर सकते हो स्क्रॉल बटन का इस्तेमाल करके। चलिए मैंने इस सेंटर पे लिया और ये है, अभी मैंने उसको आप चाहें तो इसके बराबर में रख सकते हो। मैं अभी रेंडमली ले रहा हूँ, सो डोंट वरी। अगर आपको इसमें किसी तरह का कोई डायमेंशन डालना है तो आप यहाँ से स्मार्ट डायमेंशन डाल सकते हो। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, ये आप देख सकते हो। चेंज करना है आप चेंज कर सकते हो। ये रहा 140 का। फिर आप इसको लेते हो, ये देख लो यहाँ पर 120 का। फिर आप इसका चाहते हो डिस्टेंस तो यहाँ से आप सपोज 80 का ले सकते हो। आई बात समझ में। और उसके बाद आप क्या चाहते हो, उसके बाद आप चाहें तो इसका भी रेडियस डाल सकते हो। सपोज मैंने यहाँ पर 10 का ले लिया। और याद रखिए जब डायमेंशन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा तो इसका जो कलर है वो हमारा ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाता है। आप अपने हिसाब से भी कलर को चूज कर सकते हो, बट फिलहाल बाय डिफॉल्ट हमारा ये जो है वो कलर ब्लैक आएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा बेसिक स्केच। अगर मैंने यहाँ पर फिलेट वगैरह अप्लाई किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्केच फिलेट है और यहाँ से आपको रेडियस डाल देना है। सपोज मैं 10 का ही रखना चाहता हूँ, मैंने रख, रख लिया 10 का। आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको, इसको और इसको, और यहाँ से आपको ओके कर देना है। ये देखिए एक झटके में हमारा टोटल आ चुका है। अब यहाँ से आप इसको क्लोज कर सकते हो। सपोज यहाँ पर आपको 10 डायमीटर का सर्कल चाहिए, आप ले सकते हो। Here we have the centre point of this circle, ये रहा हमारा, सेलेक्ट कीजिए, है ना। अब देखिए इसका डायमीटर वगैरह आप चेंज कर सकते हैं, मैं बताता हूँ कैसे करना है। सो यहाँ से आप ले सकते हो, फिर आप यहाँ से ले लो एक और, थोड़ा जूम करके लीजिए। स्नैप वगैरह जो है अभी मैंने सेट नहीं किया है क्योंकि पहली बार हम लोग स्टार्ट किए बिल्कुल जीरो से, तो अभी धीरे धीरे वो सारी चीज़ें आपको भी समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अभी अब ज़रा गौर कीजिएगा तो ये हमारा ब्लू कलर में दिख रहा है, क्यों? क्योंकि हमने इसमें किसी भी तरह से कोई डायमेंशन नहीं डाला है। अगर मैंने यहाँ पे डायमेंशन डाल दिया, यहाँ से मैंने डायमेंशन डाल दिया, सपोज इसका डायमीटर मैंने 10 का ले लिया। अब सबको 10 डालने की जरूरत हमें नहीं है। देखिए क्या होता है। सो मैं क्या करता हूं, इसको सेलेक्ट करता हूं, कंट्रोल प्रेस करके ये लो, फिर ये लो, फिर ये लो, चारों को सेलेक्ट कर लिया। यहां पर देखो एक मैसेज आ गया, आप इसको क्या करना चाहते हो, है ना, कॉन्सेंट्रिक करना चाहते हो, इक्वल करना चाहते हो, तो इक्वल पे क्लिक कर दो। ये देख लो हमारे चारों के चारों, और ये जो साइन है वो आ चुका है। ये साइन मैं ऑन रखता हूं, आप इसको हाइड भी कर सकते हो, ऐसी कोई जबरदस्ती नहीं है कि ये जो रिलेशंस हैं आपको दिखाना जरूरी है, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इसको ऑन रखिए। जब थोड़ा हमें एक्सपीरियंस आ जाएगा, जब हमारा स्केचिंग जो है परफेक्ट तरीके से होने लगेगा, तब आप इसको हाइड कर सकते हो। वो हाइड कैसे करना है मैं बताऊंगा आगे, ठीक है। ये सारे चीजें हमारे आ चुके हैं। चलिए मैंने ये प्रोफाइल तो पूरी तरह से बना लिया है। अब यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ये दिख रहा है, ये होता है एग्जिट स्केच। यहाँ से आप क्लिक कर सकते हो या तो फिर यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हो।
ये देखिए दो Option है, एक तो एग्जिट स्केच यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी एग्जिट स्केच है। दोनों में से आप किसी भी बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हो और यहाँ पे भी, यहाँ पे क्लिक कर दो आप। जैसे मैंने एग्जिट स्केच पे क्लिक किया, हमारा डायरेक्ट थ्री डी मॉडल अपने आप कन्वर्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि मैंने डायरेक्ट एक्सट्रूड कमांड से लिया था। अब चाहें तो यहां से आप बढ़ा सकते हो, हालांकि इसमें इतने सारे Option है ना कि देखो इतने सारे ये रहे ऑप्शंस, फिर यहाँ पर इतने सारे ऑप्शंस, फिर यहाँ पर जाओगे ड्राफ्टिंग का है, फिर डायरेक्शन टू का है, ये सारे इतने ऑप्शंस है, फिर यहाँ पर भी ड्राफ्टिंग है, फिर थिन फीचर्स है, फिर यहाँ पर सेलेक्टेड कॉन्टर्स है, तो इतने सारे ऑप्शंस भरे पड़े हैं। आई बात समझ में? तो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा, अभी फिलहाल उतना आगे हमें नहीं जाना है, नहीं तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप यहां से सिंपली क्या कीजिए, ये देखिए हमने 40 का ले लिया और यहां से सिंपली आप चाहे तो इधर जाके प्रीव्यू कर सकते हो कि कैसा आपका पार्ट दिखने वाला है, आप देख सकते हो। नहीं, ओके कर दीजिए। Here we have created the first object. Okay, देखिए मैंने ये ऑब्जेक्ट क्रिएट किया ना, तो यहां पर एक फीचर ऐड हो गया है। पहले ओरिजिन तक था, यहां पर कुछ भी नहीं था, तो मैंने ये बनाया तो ये फीचर हमारा ऐड हो चुका है। अब इसके अंदर भी आपको देखना है कि इसके अंदर भी और क्या-क्या चीजें हैं, तो आप यहाँ पे इसको खोल के देख सकते हो कि उसके अंदर हमारा स्केच है। और इस तरह के एडवांस थ्री डी मॉडलिंग software का एक और फायदा हो जाता है कि आप जब भी चाहें किसी भी फीचर को, किसी भी स्केच को, किसी भी शेप एंड साइज को कन्वर्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। आई बात समझ में? सपोज मैं इस स्केच को चेंज करना चाहता हूं, तो यहां पर जाइए, ये देखिए क्या लिखा हुआ है, एडिट स्केच, आपको यहां पर क्लिक कर देना है। ये देखो, और यहां पर स्पेस दबाना है। स्पेस दबाने के बाद आपके सामने ये देख लीजिए, हमारे सामने एक क्यूब आ चुका है। यहां पे ओरिएंटेशन के लिए है ये हमारा, इसको आप बोलते हो ओरिएंटेशन। स्पेस दबाने के साथ ही आपका ये ओरिएंटेशन क्यूब आ जाएगा। इससे आप क्या कर सकते हो, आप किसी भी व्यू में देख सकते हो किस साइड में ओरिएंटेशन चाहिए आपको। यहाँ इस साइड से चाहिए तो इस साइड में जा सकते हो, स्पेस करके आपको इस साइड में चाहिए तो इस साइड में क्लिक कर सकते हो, स्पेस चाहिए और भी इस साइड में क्लिक करना है तो ऐसे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। स्पेस कीजिए और यहां से भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। You can see here, आपको इस साइड से देखना है तो आप इस फेस को सेलेक्ट कीजिए तो फ्लिप होके आ जाएगा। फिर से आप स्पेस दबाते हो, इस तरह का आ गया। लेकिन मैं ज़्यादातर इसका इस्तेमाल नहीं करता हूं क्योंकि दोनों का हमें ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये नहीं चाहिए बॉक्स तो ये जो Option दिख रहा है आपको व्यू सेलेक्टर, तो आप इसको ऑफ कर सकते हो। तो सिर्फ आपका ओरिएंटेशन का बॉक्स आएगा, वो क्यूब नहीं आने वाला है। स्पेस दबाइएगा ये आ जाएगा, तो फ्रंट ले सकते हो। लेकिन जब आप नया नया टाइम में काम कर रहे हो तो आप इसको ऑन ही रखिए, क्योंकि हमें हमारा सिलेक्शन जो है वो आसान हो जाता है। यहाँ से आपको प्रीव्यू भी दिखाता है साइड में कि वो उस साइड से कैसा दिखने वाला है, यहाँ से कैसा दिखेगा, इस कॉर्नर से कैसा दिखेगा, इस कॉर्नर से कैसा दिखेगा, इस कॉर्नर से कैसा दिखेगा। तो इस तरह से आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। आई बात समझ में? तो नए नए टाइम पे आप इसको ऑन ही रखिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको सेलेक्ट कीजिए। हम लोग स्केच पे आ चुके हैं और जो भी चेंजेस मैं स्केच में करूंगा ऑटोमेटिकली वो हमारा सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। सपोज मैं यहाँ पे क्या करने जा रहा हूँ, एक रेक्टेंगल ऐड करने जा रहा हूँ। इधर से लिया मैंने, ये दिख रहा है मिड पॉइंट, तो मिड पॉइंट पे क्लिक करता हूँ और मैंने ऐसा कुछ ले लिया। उसके बाद आपको ट्रिम करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रिम एंटिटी। हालांकि देखो कितने सारे ऑप्शंस हमारे पास हैं, हम इन सारे चीज़ों के बारे में वन बाय वन आने वाले लेक्चर में कन्वर्ट करेंगे। Now we are going to trim all the unwanted entities. अब देखिए यहाँ पर एक नया वर्ड आया है एंटिटीज। अब एंटिटीज का मतलब ये सब होता है, चाहे वो लाइन हो, सर्कल हो, आर्क हो, ठीक है, ये सारे चीजें हमारे एंटिटी कहलाती है। अब चलते हैं, इसको हम पूरा ब्लैक करते हैं, यानी फुल्ली डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें डायमेंशन डालना होगा। आप इसको पकड़ के डायमेंशन डाल दीजिए। सपोज मैंने यहाँ से 20 ले लिया, आप 20 डाल सकते हो। और फिर यहाँ से यहाँ तक मैंने क्या किया, 45 का, तो 45 डाल दो। क्या बाकी रह गया बताइए मुझे, और भी कुछ करना है हम लोगों को? तो ज़रा गौर करते हैं। ये भी हिल नहीं रहा, ये भी हिल नहीं रहा, मतलब हमारा हर चीज़ फिट हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसमें किसी तरह का चैम्फर या फिलेट डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो। यहाँ पर आप देखिएगा, मैं अभी याद रखिए मैं इंट्रोडक्शन से बता रहा हूँ, इन सारे टूल्स को मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। आज क्योंकि हमारा पहला लेक्चर है तो मैं ज़्यादा बर्डन नहीं डालना चाहता, बस एक तरीका समझ लीजिए, काम करने का फॉर्मेट समझ लीजिए, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ से स्केच चैम्फर में जाता हूँ, ये देखिए 10 बाय 10 का है, मैं क्या कर लेता हूँ, इधर 5 ले लेता हूँ, ठीक है। और ये हमारा इक्वल डिस्टेंस वाला Option चेक मार्क है। आई बात समझ में? चलिए मैंने 5 बाय 5 का ले लिया और मैं क्या कर लेता हूं, इस पॉइंट को और इस पॉइंट को सेलेक्ट कर लेता हूं और फिर इस पॉइंट को भी सेलेक्ट कर लेता हूं और इस पॉइंट को भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। ओके, अंडू करना है, आप यहां पे क्लिक करके अंडू कर सकते हो, अगर ओके है तो आप यहां से ओके कर सकते हो, ठीक है। और जैसे ही मैं ओके करूंगा, हमारा देख लो यहां से आपको निकल जाना है। अब देखो हमने स्केच को मॉडिफाई किया और हमारा सॉलिड मॉडल ऑटोमेटिकली अपडेट हो चुका है, ठीक है। ये हमारा एडवांस थ्री डी मॉडलिंग software का एक जबरदस्त फायदा है कि आप कभी भी एडिट कर सकते हैं। अगर ड्यूरिंग योर क्रिएशन और after you have saved your part, ठीक है, यानी आप जब बना रहे हो तब भी आप एडिट कर सकते हो और एक बार आपने सेव भी कर दिया बना बनाने के बाद तो भी आप उसको ओपन करके सेव कर सकते, सॉरी एडिट कर सकते हो।
अगर इसमें मैं चैम्फर वगैरह लेता हूँ सिंपली, तो यहाँ पर देखिएगा हमारे सामने चैम्फर वगैरह भी दिया गया है। यू कैन सी हियर, ये रहा चैम्फर। वो टू डी वाला चैम्फर था, ये थ्री डी वाला चैम्फर है। चलिए भैया मैं ये वाला ले लेता हूँ, सपोज इस फेस को ले लेता हूँ, इसको भी आप, I am sorry ये मैंने गलत एज ले लिया, आप इसको क्लियर कर सकते हो या डिलीट कर सकते हो। फिर मैं इस फेस को ले लेता हूँ, फिर आप इस फेस को ले लो और इस फेस को ले लो। अभी देखिए मैं कितने बाय कितने का चैम्फर डालने वाला हूँ। यहाँ आप गौर कर सकते हो ये है टेन बाय फोर्टी फाइव डिग्री का, तो मैं यहाँ पे पाँच कर देता हूँ, पाँच बाय फोर्टी फाइव डिग्री का मैंने ले लिया और यहाँ से आप ओके कर सकते हो। ज़रा देखिए गौर से, एक झटके में हमारा हो गया है और यहाँ पर एक और फीचर हमारा ऐड हो चुका है, ठीक है। तो इसी पार्ट लिस्ट का आप इस्तेमाल करेंगे एडिट करने के लिए, ठीक है। यानी जो भी आप काम करोगे वो सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड होती चली जाती हैं। आई बात समझ में? और ये क्या है जी, ये हमारा तीन प्लेन होता है जिसको आप बाय डिफॉल्ट प्लेन बोलते हो। दरअसल आप चाहें तो इसको ऑन रख सकते हो। अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ और इसको मैंने इस आई में क्लिक कर दिया तो ये हमारा दिखने लगेगा। फिर आप इस पे जाइए, फिर आप इस पे जाइए, ऐसा तो आपके तीनों प्लेन जो हैं वो दिखने लगेंगे बाय डिफॉल्ट। सपोज मैं एक नया फाइल लेता हूं, यहां से मैंने पार्ट को सेलेक्ट किया और ओके कर दिया। आपके पास कुछ भी नहीं है, है कि नहीं? तो आप यहां से प्लेन को ऑन कर सकते हो। इसको बोलते हैं डेटम प्लेन। ऑटोकैड में अगर आपने सीखा है ऑटोकैड तो आपको एक ही प्लेन पे काम करना पड़ता है जो कि होता है एक्स वाई प्लेन, ठीक है। जो भी स्केचेस आते हैं उसमें थ्री डी मॉडलिंग में वो एक्स वाई प्लेन पे ही आते हैं, बट यहां पर क्या है, आपकी मर्जी, तीनों प्लेन का इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर एक्स्ट्रा प्लेन की जरूरत पड़े तो एक्स्ट्रा प्लेन यहां पर क्लिक करो, ये देखिएगा हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, ठीक है। इसके बारे में भी मैं आपको चैप्टर फाइव या सिक्स में डिटेल्स में बताने वाला हूं, ठीक है, तो चिंता नहीं करना है। ये सब होते हैं डेटम प्लेन। अगर आपको रखना है ऑन तो रखिए, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जब हमें जरूरत होती है ना तब ये ऑटोमेटिक एक्टिव हो जाता है। मैं इसको हाइड कर देता हूं। जैसे कि मुझे स्केच करना है तो आप स्केच में जा सकते हो, यहां से सपोज मैंने स्केच लिया तो ऑटोमेटिक ये ऑन हो जाता है, ठीक है। तो आपको दिखाने की जरूरत नहीं है, पहले से शो करके रखने की जरूरत नहीं है। जब हमें जरूरत होगी तो ऑटोमेटिकली वो हमारा ऑन हो जाता है, ठीक है। मैं क्या है बहुत ही डिटेल्स में बताऊंगा, क्योंकि एक ही बार सीखना है और अच्छे से सीखना है। तो आप लोग अगर बोर हो रहे हैं तो आप लोग इंस्टॉलमेंट में देख सकते हो, ठीक है।
मैं क्योंकि मेरे लेक्चर्स लंबे लंबे होते हैं, क्योंकि मैं किसी भी टॉपिक को छोड़ना नहीं चाहता, स्किप नहीं करना चाहता, क्योंकि एक ही बार सीखना है तो परफेक्ट तरीके से सीख लो, ठीक है, नहीं तो फिर सीखने का कोई फायदा नहीं, बार बार हम नहीं मिलेंगे, ठीक है। हम्म? तो इससे अच्छा है कि एक ही बार अच्छे से हम लोग सीख लेंगे, भले ही कम टॉपिक्स कवर हो बट वो पक्का हो, ठीक है। तो हम कहाँ थे, जब भी हमें प्लेन की जरूरत होती है तब ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। अब देखिए यहाँ से आपको सपोज राइट साइड में या राइट प्लेन में स्केच करना है तो आप राइट प्लेन को सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर सपोज आपको सर्कल चाहिए, आप सर्कल ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। डायमेंशन डालना है, डायमेंशन डाल दो, कितना डालना है, 75 डालना है, डाल दो। एक और रेक्टेंगल लेना है, वो भी किस टाइप का रेक्टेंगल लेना है, तो कॉर्नर वाला लेना है कि 3 पॉइंट लेना है कि 3 पॉइंट सेंटर वाला लेना है, एक पैरेललोग्राम लेना है। मैं फिलहाल सेंटर रेक्टेंगल ले लेता हूँ। हर एक चीज़ को मैं डिटेल्स में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, सो याद रखिएगा। ओके, ये देख लो, डायमेंशन डालना है, आप डाल दीजिए। यहाँ से मैंने 45 लिया और यहाँ से मैंने सिर्फ 30 लिया, आया बात समझ में। और आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट इसको सबको सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैंने फिलेट लिया, आप चाहें तो ऐसा करके सबको सेलेक्ट कीजिए, एक ही झटके में हमारा चारों कॉर्नर्स राउंड हो जाते हैं। इस तरह से 5 डाल दिया मैंने, ओके कर दिया। फिर यहाँ एक बार हमने स्केच पूरा कर लिया है तो आप यहाँ से ओके कीजिए और यहाँ से एग्जिट कीजिए। अब इतना करने के बाद आप यहाँ फीचर में जाइए और एक्सट्रूड पे क्लिक कीजिए। ये भी एक तरीका है, आप डायरेक्ट एक्सट्रूड पे भी जा सकते हो और आप स्केच करने के बाद भी एक्सट्रूड कर सकते हो, ठीक है। स्केच वगैरह करने के बाद आप उसको एग्जिट कीजिए और उसको एक्सट्रूड कीजिए। आई बात समझ में? जरा सा मैं सिस्टम रिक्वायरमेंट्स के बारे में बात कर लूं। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो बिफोर स्टार्टिंग द SolidWorks और before installing SolidWorks in your computer, make sure that आपका जो कंप्यूटर है वो इस क्राइटेरिया को कम से कम फॉलो करता हो, है ना। यहाँ पर देख सकते हो विंडोज़ 10 आप रख सकते हैं, विंडोज, अ, 8 भी रख सकते हैं, 8.1 10, आजकल तो 10 64 बिट है, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर अगर आप जाइएगा तो इंटेल AMD प्रोसेसर का इस्तेमाल होता है। आजकल तो कोर I three, core I five का च-, चलन है, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया गया टू जी बी रैम, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कम से कम फोर जी बी रखिए। टू जी बी में जो है वो, म, SolidWorks तो चलेगा, बट रेंडरिंग वगैरह करने में आपको काफ़ी तकलीफ हो सकती है। तो आजकल जो भी है फोर जी बी रैम और एट जी बी रैम का ही साथ लैपटॉप आता है। आप अगर डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी आप कोशिश कीजिए कि मिनिमम आप चार जी बी तो रखिए ही रखिए, ठीक है।
जिस ड्राइव में आप SolidWorks को इंस्टॉल कर रहे हो, मिनिमम पाँच जीबी इंस्टॉलेशन के बाद आपका खाली स्पेस होना चाहिए, ठीक है। और दस जीबी रहे तो काफ़ी अच्छी बात है। हालांकि दस जीबी बारह जीबी होते ही आपका जो सी ड्राइव है वो रेड कलर में आने लगता है। आई बात समझ में? यहाँ से और आप क्या कर सकते हो, एक ग्राफिक्स कार्ड रख लीजिए, दो जीबी रहे तो बहुत ही बढ़िया है। आई बात समझ में? और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की ज़रूरत पड़ेगी कुछ डेटा एंट्री के लिए और कुछ कैलकुलेशंस के लिए। हमें आगे आने वाले चैप्टर्स में हम लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं। और यहाँ पर दिया गया है ये एडोब रीडर का रख सकते हो, इसकी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन आजकल सारे कंप्यूटर में तो होता ही है, आप भी रख लीजिए। और ये हमारा डीवीडी ड्राइव की ज़रूरत नहीं है, सीडी ड्राइव की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आजकल हम लोग इसके अलावा पेन ड्राइव का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आई बात समझ में? इंटरनेट तो आपके पास होगा ही होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें रखना पड़ेगा SolidWorks को रन करने के लिए, ठीक। जब भी आप पहली बार SolidWorks में एक नया फाइल लेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। उस डायलॉग बॉक्स में यहाँ पर यूनिट टाइप आपको सेलेक्ट करना होता है, जो बाय डिफॉल्ट आप रखना चाहते हो उसको आप रख सकते हो। यहाँ पर जो दिया गया है एम एम जी एस, तो आप इसका ही इस्तेमाल कर लीजिए। यहाँ पर आप डायमेंशन स्टेड एन सी या तो I S O का ही इस्तेमाल आप कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप उसका इस्तेमाल एन सी या तो फिर I S O का इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको ओके करना है। जब भी आप पहली बार नया फाइल लोगे तब की बात है, ठीक, ओके। ये रहे आपके पूरे नामकरण, यानी किस किस टूल बार को हम लोग क्या-क्या कहते हैं, ये सारा चीज इसमें आप देख सकते हो। मैंने ओरली बता दिया था, बट मैं डिस्प्ले करके बताता हूं। ये सारे चीजें यहां पर दिया गया है। ये टोटल नाम है उसके, मैं एरो मार्किंग कर देता हूं। यहां पर सब हर तरफ से मैंने दिखा दिया है। Feature manager, design tree tab, ये वाला हो गया हमारा प्रॉपर्टीज मैनेजर टैब, ये सारे चीजें हैं, है ना। इस कोर्स के साथ आपको मिल गया होगा, या तो फिर जो भी ज्वाइन करेगा उसको पूरा ये बुक मिलेगा, जिसकी मदद से आप कभी भी थोड़ा बहुत चीजें जो स्टडी करने लायक हैं उसको आप स्टडी कर सकते हो। आई बात समझ में? ओके। यहां से आप कभी भी अपने यूनिट को चेंज कर सकते हो, है ना। ये देखिए साइड में दिया गया है, तो आप इसका इस्तेमाल करके चेंज भी कर सकते हो। जैसे कि मैं SolidWorks को खोल लेता हूं जरा सा, और ये साइड में आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है एम एम जी एस, तो ये रहा आपका यूनिट, यहाँ से भी चेंज कर सकते हो।
और एडिट डॉक्यूमेंट यूनिट में भी जाएंगे तो एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुलेगा। ये रहा हमारा डायलॉग बॉक्स और इसकी मदद से आप यहां से जाइए यूनिट में और यहां से भी आप चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। ये देखिए, ये हमारा है टोटल और ये टोटल डिटेल्स है, ठीक है। आप यहां से प्रिसीजन वगैरह भी चेंज कर सकते हो लेंथ में, ठीक है। आई बात समझ में? ओके। डुअल डायमेंशन लेंथ यानी पहले मिलीमीटर में रहेगा उसके बाद इंच में रहेगा, तो ये भी अगर आपका ऑन रहेगा तो वो दोनों के दोनों आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो आप इसको भी रख सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। यहां से जा सकते हो, ये यहां तो पता चल गया। अगर आप यहां पर जाते हो एडिट डॉक्यूमेंट यूनिट में जाते हो तो आप कर सकते हो। एक और तरीका है, आप अगर यहां पर जाते हो, ये देखिए हमारा क्या है Option में, Option में जाने के बाद डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज इधर है, दिख रहा है हमारा, ये सिस्टम ऑप्शंस था, ये डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी है और यहां से आप देख सकते हो यूनिट भी है। सेम डायलॉग बॉक्स है जो नीचे से खुलता है वही वहां से भी खुलता है, आपको बस डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना होता है। तो इस तरह से आप ऑन द स्पॉट ड्राइंग के हिसाब से अगर एम एम में रहेगा तो एम एम जी एस लीजिए और अगर इंचेस में रहेगा तो आपको क्या करना होगा, I P S लेना है, यानी इंचेस पाउंड सेकेंड, ठीक है। तो जो भी डायमेंशन आपके आएंगे वो इंचेस पाउंड सेकेंड में आएंगे और इसमें लेते हो तो एम एम में आएंगे, ठीक है। दो तरीके बता दिया मैंने, एक यहां से जा सकते हो सेटिंग करके, एक यहां से Option में जाके आप यहां से डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज पे ऑन कीजिए और ये हमारा यूनिट आ जाएगा, ठीक है। यूनिट पे क्लिक करने के बाद आप यहां से एम एम जी एस को सेलेक्ट करके ओके कर सकते हो। आई बात समझ में? ओके। अब जरा सा हम लोग पॉपअप टूल बार के बारे में जान लेते हैं, ये क्योंकि बहुत ही ज़रूरी होता है हमारे डिजाइनिंग के लिए। ये जो पॉपअप टूल बार है इसके सारे ऑप्शंस हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हम लोगों को होनी चाहिए, ठीक है। तो चलते हैं solidworks को स्टार्ट करते हैं। और ये जो है हमारा, इसको आप पॉपअप टूल बार या तो फिर यहाँ पर जाते हो तो क्लिक करते ही आपके सामने ये पॉपअप टूल बार आ जाता है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो थोड़ा-थोड़ा मैं बता देता हूँ, बाद में मैं डिटेल में बताऊंगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो एडिट फीचर का Option आएगा और एडिट फीचर में क्या है, सपोज मैंने लास्ट टाइम इसको एक्सट्रूड किया था 10 का, तो आप इसको बढ़ा सकते हो, जैसे कि 20 करना चाहो 20, 30 ऐसे कर सकते हो। ये रहा दूसरा ऑप-, पहला Option. फिर से क्लिक करता हूं, ये रहेगा दूसरा Option. यहां पे आपको सेलेक्ट करना है, तो ये क्या है हमारा स्केच वाला खुल गया। आई बात समझ में? देखिए वहां पर लिखा हुआ रहता है, जैसे आप सेलेक्ट करते हो ये देखो एडिट स्केच आ रहा है। स्पेस को दबाइए और इस फेस को सेलेक्ट कीजिए और यहां से सपोज मैं एक और इधर से मैं एक सर्कल ले लेता हूं, हियर वी कैन सी, ऐसा ट्रिम करना है, ट्रिम कर सकते हो। आई बात समझ में? यहाँ से ओके करेंगे, फिर एग्जिट स्केच करेंगे। ये देखो आपने स्केच को एडिट किया, सॉलिड एडिट हो गया। तीसरा क्या है भाई, ये हमारा सप्रेस होता है। सब सपोज किसी फीचर को आपको गायब करना है, ये देखो गायब हो गया। फिर आपको क्या करना है, अनसप्रेस करना है, तो अनसप्रेस कर दो, फिर से वापस आ गया। आई बात समझ में? तो इस तरह का चीजें हम लोग आने वाले अंडू करना है, रोल बैक करना है। रोल बैक में ये तो पूरा गायब हो जाएगा। फिर से आप इसको नीचे की तरफ कर सकते हो, ये मैं बताने वाला हूं आगे, ठीक है। फिर आप यहाँ पर जाते हो, हाइड शो करना है, हाइड कर दो, ये देखो पूरा पूरा हाइड हो गया। फिर आपको शो करना है, आप यहाँ से शो कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पर एक नया चीज है, हाइड शो और सप्रेस में क्या फर्क है भाई, तो आपको पता चलेगा अभी। देखिए सप्रेस करने से क्या होता है और हाइड शो करने से क्या होता है। सपोज मैंने यहाँ पर इस कोने पे एक फिलेट ले लिया, दस का नहीं मैं पाँच का लेता हूँ और ओके कर दिया, ये देख लो। और इधर मैं ले लेता हूँ एक चैम्फर फाइव बाई ट्वेंटी फाइव का ले लेता हूँ। मैंने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने ओके कर दिया। यहाँ पर तीन फीचर हो चुके हैं, एक तो हमारा एक्सट्रूड फीचर हुआ, दूसरा हमारा फिलेट फीचर हुआ, तीसरा हमारा चैम्फर फीचर हुआ। अगर मैं इसमें से किसी को हाइड करता हूं, एक फीचर को हाइड करता हूं, तो ये वो सिर्फ फिलेट फीचर हाइड नहीं होगा, पूरा पूरा ऑब्जेक्ट हमारा हाइड हो जाएगा, ठीक है। आपको शो करना है, फिर से शो कीजिएगा, सब पूरा पूरा आ जाएगा। और सप्रेस का मतलब क्या होता है, सपोज मैं इसको सप्रेस करना चाहता हूं, तो ये देखिए सिर्फ वही फीचर हमारा सप्रेस होता है। जैसे कि मैंने फिर से चैम्फर में इसको सप्रेस कर दिया, तो सिर्फ और सिर्फ हमारा चैम्फर सप्रेस होता है, ना कि पूरा बॉडी हमारा गायब हो जाता है, ऐसा नहीं होता। तो ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है। मैंने क्या बताया, इसको मैं अनसप्रेस करता हूं, वापस आ गया, इसको भी मैं अनसप्रेस करता हूं, ये भी वापस आ गया। हाइड और सप्रेस में यही फर्क है कि अगर आप हाइड करते हो सिर्फ एक फीचर नहीं, पूरा बॉडी हाइड होता है, ठीक है। फिर से आप इसको अनहाइड कर सकते हो इसी पे क्लिक करके। और सप्रेस में किसी पर्टिकुलर फीचर को हम लोग हाइड कर सकते हैं। आई बात समझ में? बाकी के जो चीजें हैं वो हम लोग बाद में डिस्कस कर लेंगे। ये देख लो हमारा नॉर्मल टू है। अब नॉर्मल टू का मतलब ये होता है कि सपोज मैंने इस फेस को सेलेक्ट किया और यहाँ पे क्लिक करने के बाद नॉर्मल टू ले लिया, तो नॉर्मल टू का मतलब जैसा उस फेस का ओरिएंटेशन रहेगा आपके सामने आ जाएगा। सपोज मैंने क्या किया, इस फेस को लेता हूं तो ये भी आपके सामने आएगा, नो प्रॉब्लम। यहां से लेता हूं मैं, यहां पे गया, मैं नॉर्मल टू क्लिक करता हूं, तो ये तो टेपर था, इसको समझ में भी नहीं आ रहा। सेलेक्ट अ प्लेन बोल रहा है, तो आप किसी भी प्लेन को लेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो वो वैसा आ जाएगा। आई बात समझ में? तो ये कोई प्लेन तो है नहीं, यहाँ पर अगर आप ऐसे करेंगे तो भी वो ऐसा ही आने वाला है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको इसके लेते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं, इधर आ जाएगा। फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हो, ऐसा लिया, और फिर इस पर क्लिक किया तो भी ऐसा आ गया। दैट्स ऑल. अगर मैं क्या करता हूं, देख लो यहाँ पर इस एज को मैं सेलेक्ट करता हूँ, ये जो है ना एज को सेलेक्ट किया, देखिए तो यहाँ पर ऑटोमेटिक हमारे फिलेट चैम्फर वगैरह आ रहे हैं। अगर फिलेट लेता हूँ, यहाँ से मैं सिर्फ वन का लेता हूँ, यहाँ पर वन लेने के बाद आप ओके कर दीजिए, ये देख लो वन का यहाँ पर फिलेट आ गया। आई बात समझ में? तो इस तरह से भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक। सपोज मैंने इस एज को सेलेक्ट किया, टोटल इस एज को सेलेक्ट किया और यहाँ पर चैम्फर लेना, आप चैम्फर ले लो। ये देखिए फाइव इंटू फोर्टी फाइव, आप इसको ओके कर दो, ये देखो टोटल का टोटल आ गया। थोड़ा कम करना है तो आप कम कर सकते हो सेलेक्ट करके। ये देखो एडिट फीचर है, यहाँ पर मैं सिर्फ 1.5 करता हूँ और इंटर करता हूँ, तो देखिए टोटल का टोटल चैम्फर जो है हमारा 1.5 का आ जाएगा। तो ये इसके मैजिक हैं, ये इसके लॉजिक हैं। आई बात समझ में? सपोज मैंने फिर से इसको लिया, इस एज को लिया, यहाँ से मैं फिर से लेता हूँ चैम्फर। चैम्फर लेने के बाद यहाँ पर 5 नहीं 1.5 इंटर, और यहाँ से ओके कर दीजिए, तो इसमें भी हमारा आ जाएगा chamfer. That's all about this. तो एक काम हमारा आसान हो जाता है बाबा, किसी भी फेस को सेलेक्ट किया तो वहां पर आप क्या अप्लाई करना चाहते हो। सपोज मैं फिलेट अप्लाई करना चाहता हूं, तो जितने भी पॉसिबल होंगे वो फिलेट आ जाएगा। सपोज वन का फिलेट है, आप इसको ओके कर दीजिए, ये देख लो हमारा वन का फिलेट आ चुका है। जिसमें चैम्फर था उसमें भी जितना पॉसिबल था उतना फिलेट आया है और बाकी का चैम्फर आया है। तो this is the magic of solid work. आई बात समझ में? और सपोज मैंने इसको सेलेक्ट किया और इस पे जाता हूं, तो ये देख लो हमारे कुछ कलर्स हैं, यहां से आप क्लिक करके उसको खोल सकते हो, या तो फिर यहां पर भी क्लिक करके खोलिएगा तो हमारे सामने देख लो, अगर आप कलर अप्लाई करना चाहते हैं तो ये देख लो हमारे कलर का मोड डायरेक्ट खुल चुका है। आई बात समझ में? आप यहां से किसी भी कलर को डालिए और यहां से ओके कीजिए, तो कितना है हैंडी, इसको हैंडी बोलते हैं। आप कितना कमाल का आ, काम आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया वो Option सारे यहाँ पर हैं, नहीं तो आप यहाँ पे भी क्लिक करके देख सकते हो किस तरह का कलर आपको चाहिए। आप इसको खोल सकते हो या तो फिर डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करने के बाद फिर से हमारा वही डायलॉग बॉक्स खुल जाता है। आप सीन्स वगैरह चाहते हो सीन्स ले सकते हो, स्टूडियो सीन चाहते हो तो स्टूडियो सीन भी ले सकते हो। हियर वी हैव बहुत सारी चीज़ें हैं, आप डायरेक्ट अप्लाई कीजिए यहाँ से, है ना। आपको बताता हूँ इसमें रेंडरिंग में क्या होता है, रेंडर 360 का क्या यूज होता है, वो सारी चीज़ें हम लोग रेंडरिंग में देखेंगे। बस थोड़ा सा आप, आपको इसके बारे में अभी जानना पड़ेगा थोड़ा सा, ये सब हम आने वाले दिनों में देखने वाले हैं। जैसे कि इस पे जाने का, और यहाँ पर एक होता है Add ins ऐड करना होता है, उसके बारे में भी हम डिटेल्स में जानेंगे, नो प्रॉब्लम। यहाँ से अगर आप जाते हो एडिट अपीयरेंस, तो एडिट अपीयरेंस में वही खुलेगा आपका। फिर आप चाहते हो यहाँ से एडिट सीन, तो एडिट सीन में जाने के बाद देख लीजिएगा तो यहाँ से आपको कुछ मिलेगा रेंडरिंग वगैरह। अभी मैं इसके बारे में डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। फिलहाल मैं क्या कर देता हूँ, डिस्प्ले या तो एडिट सीन में जाके थोड़ा सा मैं अप्लाई करता हूँ, देखते हैं कैसा आता है। सो देख लो यहाँ से थोड़ा सा सीन हमारा चेंज हो चुका है। हियर यू कैन सी थोड़ा सा इफेक्ट आपका आ गया है। आप इसको यहाँ से भी सेटिंग कर सकते हो। देख लो यहाँ से थोड़ा बहुत डिस्प्ले कितना चाहिए, और अगर आप इसमें इमेज वगैरह लोड करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। इसको खोल के आप चेंज भी कर सकते हो, यहाँ से अप्लाई कर दीजिए, यू कैन सी हियर. तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इसकी सेटिंग हम लोग रेंडरिंग में पूरा परफेक्ट तरीके से जानने वाले हैं। ये बहुत बड़ा और बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। आई बात समझ में, आप इसको ओके कर सकते हो तो इस तरह से नज़र आएगा। आपको अगर सीन वीन नहीं चाहिए तो आप यहाँ से वो सीन जो है हटा सकते हो। इसको आप चाहें तो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। ये दिख रहा है आपका रिमूव अपीयरेंस, तो जैसे आप रिमूव अपीयरेंस करेंगे वो हमारा हट जाएगा। फिर से आप इसमें आ जाइए या तो फिर इसमें आइए, ओपन अपीयरेंस गैलरी करके आप फिर से अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे जाने के बाद ये देख लेते हैं हमारा थ्री पॉइंट, आप इसको भी राइट क्लिक करके क्या कर सकते हैं, इसके सीन को डिलीट कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो आप ऐड करना है ऐड कीजिए, रिमूव करना है रिमूव कीजिए, सारा सेटिंग्स यहीं पर ही है, आप देख सकते हो। एडिट सीन वगैरह करना है राइट क्लिक करके एडिट कर सकते हो, डिलीट करना है डिलीट करो, फ्लोर शेडो रखना है रखो, नहीं तो हटा दो, आपकी मर्जी है। राइट क्लिक करके आप यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। फ्लोर शेडो को ऑन ही रहने देते हैं फिलहाल के लिए। तो ये जो है हमारे लिए आ, बिल्कुल आसान है। एस्थेटिकली इसमें कमाल का काम होता है। आपकी ग्राफिक्स थोड़ी सी अच्छी रहेगी तो कमाल का काम आप कर पाएंगे। मैं यहाँ से डिज़ाइन मैनेजर ट्री में आ जाता हूँ। ये हमारा पहला पार्ट इस तरह से दिखेगा। आई बात समझ में? तो ये कुछ चीज़ें थी मैंने बताया। अब ज़रा सा इसके बारे में जान लेते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं मैं, ज़रा इसके बारे में देखिएगा। इसको बोलते हैं बहुत सारी चीज़ें, यहाँ पर व्यू है हेड्स अप, इसको टूल बार बोलते हैं। और इसमें जो है बहुत सारे चीज़ें हमें देखनी है, ज़रा गौर कीजिएगा। यहाँ पे जैसे ही मैं खोलता हूँ ये आपका वो टूल बार्स रहे, आप इसको ज़रा गौर से देखिएगा। एक एक करके मैं सारे टूल्स को समझाता हूँ। ये हमारा क्या है, फिट ऑल इन। इसका मतलब ये होता है सपोज आपने बड़ी मेहनत से कोई पार्ट बनाया है और ये हमारे डिस्प्ले एरिया से गायब हो गया, नज़र नहीं आ रहा है, किधर भी नज़र नहीं आ रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट इस पर क्लिक कर सकते हैं, आपके सामने आ जाएगा। आई बात समझ में? और ये होता है किसी पर्टिकुलर एरिया को जूम करना है तो आप उस एरिया को जूम कर सकते हो। ये हमारा ज़्यादातर assembly में काम आता है, देख सकते हो।
यहाँ से ऐसा कर सकते हैं। ओके, तो ये पर्टिकुलर एरिया को आप जूम कर सकते हैं। ये प्रीवियस है, लास्ट टाइम में कहाँ पर जूम था उसके हिसाब से ये किया गया है। आई बात समझ में? स्पेस करके आप चाहो तो यहाँ से आइसोमेट्रिक ले सकते हो, ठीक है। इधर जाके आप आइसोमेट्रिक पे क्लिक कर देंगे तो भी चलेगा, नो प्रॉब्लम। अब अगर जानना चाहते हो इसका मतलब, तो ये देखिए हमारा सेक्शन है, ये देखो हमारा सेक्शन, और एक साथ न, एक साथ में हम तीनों साइड से सेक्शन कर सकते हो। यहाँ पर तीनों भी दिया हुआ है, मैं बताता हूँ। ये देख लो, एक साइड का हो गया ये। अगर आप दूसरा वाला लेना चाहते हो तो सेक्शन टू ले सकते हो। ये देखिए इस साइड में ऐसा ले सकते हो। तो ये देखो दो बार सेक्शन हो गया। सेक्शन थ्री में जाना चाहते हो तो सेक्शन थ्री भी जा सकते हो। सेक्शन थ्री में मैं क्या कर देता हूँ, नीचे वाला ले लेता हूँ। ये देख लो तीनों साइड से सेक्शन हो गया। अब यहाँ से थोड़ा बहुत मूव वगैरह कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं कर सकते, बट हमें उसकी ज़रूरत अभी नहीं है। फिलहाल मैंने बताया कि बाबा कैसा काम ये करता है, ठीक है। आप इसको आगे बढ़ा सकते हो, पीछे ले सकते हो और पीछे ले सकते हो। इसको चाहें तो रोटेट कर सकते हो इस तरह से। फिर यहाँ से आप इसको भी रोटेट कर सकते हो। Okay, it's perfect, perfect software for perfect designing. Space दबाइए और यहाँ से आप आइसोमेट्रिक ले लीजिए। फिर ये है हमारा, देखिए एनोटेशन व्यू है, इसका जो इस्तेमाल है हम लोग करेंगे ड्राफ्टिंग में। और यहाँ पर जाइएगा तो आपके व्यूज़ मिलते हैं, दिख रहा है जो मैंने बताया ना अभी। यहाँ से फ्रंट ले लो, यहाँ से आप चाहो तो राइट ले लो, यहाँ से आप टॉप ले सकते हो, यहाँ से आप बॉटम ले सकते हो। यहाँ जाएंगे तो आपको मिलता है आइसोमेट्रिक, ट्राइमेट्रिक एंड डायमेट्रिक, ये सारी चीज़ें आपके व्यूज़ हैं। फिर यहाँ बाकी के सब समझ लेना, अगर ये सिंगल लेते हो तो सिंगल आएगा, इसी तरह से दिखेगा। अगर मैं यहाँ से डबल लेता हूँ, ये रेड़ा, तो दो हो गए स्प्लिट। अभी मैं इस पर क्लिक करके इसको क्या करता हूँ, मैं फ्रंट साइड से दिखाना चाहता हूँ या तो फिर राइट साइड से दिखाना चाहता हूँ इसको, और इसको ऐसे दिखाना चाहता हूँ। आपकी मर्जी है आप किधर कौन सा व्यू चाहते हो। सपोज मैं चार बार स्प्लिट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे ज़रा गौर कीजिएगा, ये हमारा फोर व्यू है। ये देख लो, सपोज मैं इसमें फ्रंट लेता हूँ, इसमें टॉप लेता हूँ, तो सिलेंड्रिकल होने की वजह से बिल्कुल ऐसा ही दिखने वाला है। फिर यहाँ से साइड हो गया और ये हमारा आइसोमेट्रिक हो गया, ऑटोमेटिकली आपके सामने आएगा। आई बात समझ में? तो ये कमाल का है, हमारे लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से इसको भी फ्लिप कर सकते हो, ठीक है, इट्स वेरी सिंपल. चलिए मैं फिर से सिंगल ले लेता हूँ। यहाँ से मैंने सिंगल व्यू पे क्लिक कर दिया, ये देख लो सिंगल व्यू में हमारा आ चुका है। यहाँ से आप चाहें तो आइसोमेट्रिक ले सकते हैं। ये रहेगा हमारा विजुअल स्टाइल, जिसकी मदद से अपने बॉडी का हम लोग विजुअल स्टाइल चेंज करते हैं, ठीक है। ये देख लो कैसा हो गया, फिर यहाँ से वायर फ्रेम में चाहते हो, फिर यहाँ से ऐसा कुछ चाहते हो, तो इस तरह से हम सॉरी इधर से आप वो काम कर सकते हो। इसका जो इस्तेमाल है वो हम बाद में देखेंगे। आई बात समझ में? ये कलर वगैरह मैंने अभी अभी बताया है, वही यहाँ पर है। एडिट अपीयरेंस पे जाते हो वही सारे डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुलेंगे। तो इसके बारे में अब भी थोड़ा सा हमने देखा है, आप चाहें तो यहाँ से वो एडिट कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। फिलहाल जो है यहाँ से सीन की बारी है, तो आप यहाँ पे टेम्पररी कोई भी सीन रख सकते हो। यू कैन सी इस तरह से भी सीन रख सकते हो। कैसा बैकग्राउंड आपको चाहिए आप अपने हिसाब से वो सेलेक्ट कर सकते हो। और फिर यहाँ से और भी है हमारे सामने, आप चाहें तो कोर्टयार्ड कर सकते हो। ये देख लो, इस तरह से भी रखना चाहें तो रख सकते हैं। रेंडरिंग वगैरह में मैं आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से समझाने वाला हूँ। आई बात समझ में? इसका थ्री डी कितना शानदार है ना, अभी आप लोग नहीं जानते हैं। अर्बन फाइव बैकग्राउंड है, इस तरह से भी आप बैकग्राउंड रख सकते हैं, जो कि फ़िलहाल हमें नहीं चाहिए। फ़िलहाल मैं थ्री पॉइंट रख देता हूँ, या तो फिर मैं ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉट ऐसा कर सकता हूँ, नहीं तो फिर मैं क्या करता हूँ, ये वाला ले लो कॉर्टयार्ड जो है ना, ये कॉर्टयार्ड बैकग्राउंड नहीं, नहीं यार ये भी सही नहीं है। हमारा कौन सा था, ग्रे विथ ओवरहेड है ना, ये हमारा शानदार है, ये हम रख सकते हैं। या तो ये भी मुझे नहीं पसंद है, मैं पहला वाला जो बाय डिफॉल्ट होता है ना, मैं थ्री पॉइंट फेडेड ये वाला रख लेता हूँ। बाद में हम लोग तो देखने ही वाले हैं, इसकी चिंता आपको नहीं करनी है। फिर लास्ट में चले जाओ, यहाँ पर है शेड, शेडोज इन, ये देख लो ये ऑफ हो गया, शेड्स हमारे ऑफ हो चुके हैं। यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं और देखिएगा, ये एम्बिएंट है ना ऑक्लूजन नाम का एक Option दिया गया है, इसमें आपको फर्क पड़ेगा लेकिन बाद में, ठीक है। पर्सपेक्टिव दिखाना है तो आप देख सकते हो, थोड़ा सा पर्सपेक्टिव व्यू होता है ना हमारा, one point two point three point, तो ये सब है। और बाकी का हमें क्या करना है, कार्टून जैसा, तो इस तरह से दिखेगा। सो, हमें सबसे पहली बात तो क्या करना है, ये शेडो रख दीजिए, बाकी का और कोई काम नहीं करना है। इसको आप ऑफ कर सकते हो और पर्सपेक्टिव को भी ऑफ कर सकते हो और यहाँ से इसको भी ऑफ कर सकते हो, ठीक है। Space isometric, that's all about this tool bar. Okay, बढ़ते हैं अगले कदम की तरफ। बाकी का ये देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, है ना, और भी बहुत सारी चीजें बाकी हैं, अगले लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे। ये लेक्चर काफी लंबा हो जाएगा, तो अगले लेक्चर में बाकी के जो tutorials हैं, बाकी के जो टूल्स हैं, वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, अगले पार्ट में। ये हमारा पार्ट वन हो जाएगा, ठीक है। Okay, thank you for this session, thank you for joining DigitalCAD. I hope ये सारी चीजें आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। अगले हम लेक्चर में ये सारी चीजें कवर करेंगे। Thank you for this session, bye.